कानपुर में सिविल लाइनिस्तिक डीजी कॉलेज में सोम मार सुबै संदिक्द हलत में एक छात्रा चोथी मंजिल से गिर गई मरलासन हलत में उसको हलेट अस्पताल में भरती कराया गया सीर समेट पुरे सहरीर में गंबीर चोटे आई है चाता ने खुद चलाग लगाई या किसी ने धक्का दिया था ये हाथसा है इन तीनों पहलों पर पुलिस जाच कर रही है मचली टोला मेश्टन रोड निवासी महमद इशाग की बेटी अधीवाई सार दीजी कॉलेज से भी प्रतम वर्सकी पढ़ाई कर रही है सो मार को उसका सिच्छा सासर का पेपर था कॉलेज पहुचने कुछ गंटी बाद अधीबा खून से लत्पत जमीन पर पड़ी मिली कॉलेज प्रसासन ने उसके परजनों वा पुलिस को सूचना दी एसीपी करनल गंत्र प्रारी पांडे ने बताया कि चोती मंजिल पर छात्रा का बैग आधी रखा मिला यहीं से वह नीचे गिरी है जाज कर पता लगाया जारा कि क्या वह खुद कूदी है अगर ऐसा है तो इसके पीछे वज़े क्या है इसके इलावा साजिस वहाथ से के बिंदू पर भी जाज की जारी फिलाल चात्रा हैलट के आईशियू में वड़ती है हालत नाजुक बता ही जारी क्या जानकारी क्या जानकारी कि एक बच्ची जो चौथी मंजिल से चलांग लगाई है इस पे यहां लोग आया तो बच्ची को हस्पीटल भिजवा दिया गया है और उसकी बिस्तित जानकारी की जा रही है उसमें वो बी ए फर्स्ट यर की सेकेंड सेवेश्टर की छात्रा है और उसके परिवार से संपर्क हो गया है जल्दी सारी बाते सामने आ जाएगी उसके कुदने का कारण क्या था अभी वो बोलने की स्थिति में नहीं है इसलिए बहुत सी बाते असपरस्ट नहीं है कुछ लोग हॉस्पिटल गए हुए हैं कुछ महिलाएं वो कुछ बताने को तयार नहीं है यहां पर जो सीटी वी वगरा लगी है उसको भी खंगाला जा रहा उसके मारफत से भी सारी चीजे एकतित की जाएगी हैं उसके साथ चाटरां से या प्रसूम की हां उसे भी मैंने बाद सिसगे पसंदे पड़्रा कुछ बताने को तयार नहीं है उसका करण है कि छुट्री हो चुकी है तो त्माम च disappearance यहां से जा चुकी है इस बारे में अभी आपस्पश्ट नहीं है चौती मंजील पर उसका बैग मिला था जो की बैग यहां रखा हुआ है इसलिए अंदाजा लगा जा रहा है कि चौती मंजील से वो कुदी है यह सारी बातें असपस्ट हो जाएगी अभी असपस्ट नहीं किया जा सकता है कि कुदी है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें